चलिए आगे बढ़ते हैं, बात कर रहे हैं बारिश की। अलग अलग क्षेत्रों में बारिश के अलग अलग रूप नजर आ रहे हैं। प्रदेश में मानसून की मेहर लगातार जारी है और अगले एक सप्ताह तक भारी से अति भारी का बारिश का अलर्ट जारी कर दिया गया है। उधर Jaipur में चल रही फुहारों के बीच पर्यटन स्थल भी गुलजार नजर आ रहे हैं। लोगों की भीड़ लगातार पहुंच रही है। वीकेंड पर फर्स्ट इंडिया ने नाहरगढ़ महल से शहर का विहंगम दृश्य दिखाया, जहां बादलों की ओट में लिपटा शहर ऐसे लग रहा था मानो मनाली या मसूरी में घूम रहे हों। शहर के ऐसे ही खूबसूरत नजारे का जायजा लिया हमारे वरिष्ठ संवाददाता विनोद सिंह चौहान ने, वो देखिए आप। तो ये तस्वीरें आपको कुछ और दिखाएंगे, क्योंकि Jaipur शहर की अगर बात करें तो Jaipur में भी कई इलाके ऐसे हैं जहां पर तेज बारिश के बाद जो पर्यटन स्थल है वहां लगातार लोग पहुंच रहे हैं। हमारे सहयोगी ने जब जायजा लिया अलग अलग क्षेत्रों का और खासतौर पर Jaipur के उस व्यू का जिससे पूरा Jaipur शहर नजर आता है। पिछले छह दिनों से बारिश का दौर जारी है और अगले कुछ दिनों के लिए बारिश ऐसे ही तेज होती रहेगी। कुछ कुछ इलाकों में बारिश की धीमी पड़ने की संभावना है, लेकिन Jaipur शहर जहां से पूरे तरीके से गुलजार नजर आता है वो है नाहरगढ़ फोर्ट। और नाहरगढ़ फोर्ट का जायजा लेने के लिए जब फर्स्ट इंडिया की टीम पहुंची तो तस्वीरें बेहद खूबसूरत और मनाली सी नजर आई।
प्रदेश में मानसून की मेहर जारी है और यह मेहर अगले एक सप्ताह तक बनी रहेगी। इस समय हम नाहरगढ़ की वादियों में मौजूद हैं। अगर आपको कुल्लू मनाली का नज़ारा देखना है या और ऐसी वादी देखनी है जहां बर्फ़ जमी हो या ओस का नज़ारा हो तो आप सीधे नाहरगढ़ चले आइए। कैमरामैन सुरेंद्र आपको वो तस्वीरें दिखा रहे हैं जो देखना बेहद ज़रूरी है। Jaipur का विहंगम दृश्य आपको दिखा रहे हैं और आज देखिए पिछले छः दिन से बारिश का दौर लगातार जारी है, रिमझिम बारिश चल रही है, फुहारों का दौर जारी है और ऐसे में जयपुराइट्स वीकेंड मनाने के लिए नाहरगढ़ पहुंचे हैं। बता दें कि नाहरगढ़ में देश भर से आए पर्यटक इस समय मौजूद हैं और पिछले छः दिन से रोजाना करीब करीब आठ से दस हज़ार पर्यटक नाहरगढ़ का रुख कर रहे हैं। वो वादियां देखने के लिए, वो नज़ारा देखने के लिए, Jaipur की वो वादियां, Jaipur का वो नज़ारा जो देखना बेहद ज़रूरी है। और हमारे साथ कुछ पर्यटक भी हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे। कहाँ से आए मैडम?
अहमदाबाद से, गुजरात।
कैसा लग रहा है यहाँ का नज़ारा? मौसम पिछले छः दिन से मेहरबान है Jaipur पर, राजधानी पर।
अच्छा है, बहुत अच्छा है, घूमने का भी अच्छा है,
और ये रिमझिम फुहारों के बीच बारिश की झुर्रियाँ, हल्की हल्की बारिश के बीच कैसा लग रहा है?
वो भी अच्छी लग रही है, झिम झिम बारिश गिर रही है।
कहाँ से आई मैम?
गुंटूर।
आंध्र प्रदेश।
गुंटूर।
आंध्र प्रदेश। कैसा लग रहा है सर?
या अच्छा लग रहा है।
पहली बार Jaipur घूमने आए?
पहली बार Jaipur घूमना है, but it's very good, awesome. Looking at the stunning views of the city from here, mall is very good.
के कुछ और पर्यटक हैं जो यहाँ घूमने आए हैं, संभवतः उनको भी लग रहा है कि Jaipur कैसा होगा। सर कहाँ से आए?
सर Jaipur से ही है।
Jaipur के लाल हैं और आज नाहरगढ़ पहुंचे अपने परिवार को लेकर।
बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत साल बाद Jaipur में, नाहरगढ़ में आए, Jaipur में रह के हुए भी, और इतना एक्सपेक्टेड नहीं था कि इतना अच्छा मौसम यहाँ पे हमको मिलेगा।
सुबह से लग रहा होगा आपको बेटा कि यहाँ चलें, नाहरगढ़ चलें, पापा नाहरगढ़ देखें कैसा है।
सुबह सात बजे प्रोग्राम था।
बहुत अच्छा है। <laughs> बहुत अच्छा लगा।
आपको कैसा लग रहा है मैम?
बहुत अच्छा।
देखिए Jaipur की जो वादियाँ हैं वो हमेशा नाहरगढ़ बुलाता रहता है लोगों को कि एक बार तो नाहरगढ़ जरूर आएँ, और आज आपकी इच्छा पूरी हुई।
हाँ, आज मेरे हस्बैंड के कारण मेरी इच्छा पूरी हो गई। मैं Jaipur में मेरी शादी को 15 इयर्स हो गए, पर मैं फर्स्ट टाइम आई हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ का।
तो देखिए बहुत सारे लोग हैं जो यहाँ पहली बार आए हैं और वो नज़ारा देखने की कोशिश कर रहे हैं जो देखना बहुत ज़रूरी है। एक बार फिर मैं कैमरामैन सुरेंद्र से कहूँगा कि ये विहंगम दृश्य दिखाई। देखिए अरावली की पहाड़ियाँ किस तरीके से बादलों से ढकी हुई हैं और Jaipur का ये नज़ारा पिछले सात दिन से लगातार इसलिए बना हुआ है कि मानसून की मेहर राजधानी Jaipur सहित प्रदेश के अधिकतर इलाकों पर बनी हुई है। और देखिए जिस तरीके से मौसम विभाग ने अपनी भविष्यवाणी दी है या संभावना जताई है, तो अगले एक सप्ताह Jaipur सहित बारह जिलों में अच्छी बारिश का योग बताया है। इसमें भारी से अति भारी बारिश और आज भी आज भी जो ऑरेंज जारी किया गया ऑरेंज अलर्ट, उसमें Jaipur में भारी से अति भारी बारिश बताई गई है। और ये नज़ारा देखिए इसी तरह रहेगा। अगले सात दिन भी आप नाहरगढ़ या Jaipur के और इस हिल स्टेशन देखने आएंगे तो आपको ये नज़ारा देखने को मिलेगा और वो वादियाँ देखने को मिलेगी जिन्हें देखने के लिए देश भर से पर्यटक यहाँ आ रहे हैं। कैमरामैन सुरेंद्र के साथ Vinod Singh Chauhan, first India news, Jaipur.